ना लबर हो या ना हो, गारीन का शोक ना हो, बर ऐसा फ़ोधा गर में आपको दिख़ई दिएगका जो न काफी कमन प्लांट है आज का इस वीडियो में हम लोग मानी प्लांट के बारे में बात करेंगे, मानी प्लांट के बारे में बात करेंगे So hi everyone, मैं हूँ एनियो and welcome back to my channel Money plant एक air purifier plant है, मैंने काफी वीवर्स को पता होगा यह आपकी घर की air को purifier रखता है आपके घर का जो harmful component है air में उसको एबसर्ब करके आपको fresh air देते हैं, आपको healthy रखता है इसलिए मैं तो कहती हूँ आपको money plant आपकी घर में आपकी drawing room में, bedroom में, kitchen में, हर जगा में रखना चाहिए क्योंकि ताकि आप fresh air ले सके और guys इसका जो maintenance care है यह ताफी easy है money plant को आपको grow करना बट इसकी lighting, इसकी meat tea, कैसा उसमें पानी देना चाहिए हर बात में बताऊंगे लेकिन इस वीडियो में नहीं, next part 2 में मैं बताऊंगी क्योंकि अगर एक ही वीडियो में में सारी बाते बताऊंगे तो आप लोग भी बॉर हो जाएंगे और वीडियो काफी लंबा हो जाएगा ऐसे तो money plant की अलग अलग varieties होते हैं लेकिन सभी varieties में एक काफी common plant है जो काफी common house plant है आप हर जगा में शायद आप लोग ने देखा होगा इसमें वेरिगेशन जो है काफी कम होते है इसमें green जादा होते है देख सेक्टे आप तो नजदी से में दिखा रहे है इसमें green जादा होते है और जो yellow patches होते है yellow इसमें कम होते है यह काफी common plant है इसको हर जगा में देख चाहेंगे यह काफी easy to growing plant है ज़रूर आपको इसको लगाना चाहिए इसको अपने collection में जरूर रखे गाइस आप इसको अपने collection में जरूर रखे गाइस आप इसको अपने center table में, drawing table में रखे काफी beautiful और bright लिखता है थर्ड जो variety के बारे में मैं आपको से बात करेंगी वो काफी cute सा है इसका नाम है enjoy pothos जो काफी cute सा है इसका जो leaves है यह green और white का combination है और इसको आप hanging basket में लगा यह तो काफी beautiful लगता है और इसका जो leaves होते है यह दूसरी pothos से थोड़ा थिक होता है थोड़ा मोटा होता है देखें और यह काफी घना निकलता है और इसको देखने में थोड़ा English Ivy की तरह देखता है देख सकते हैं लेकिन यह English Ivy नहीं है शेप में थोड़ा अलग है लेकिन दूर से आपको English Ivy की तरह ही देखेगा जो काफी beautiful लगता है यह English Ivy नहीं है यह pothos के varieties है और एक varieties होते है जिसको Marble Queen Pothos बोलता है जो काफी beautiful होते है Marble Queen Pothos के आपको अलग से क्यार लेने के ज़रूत नहीं है दूसरी varieties की पothos का जैसे आप ख्याल रखते हो जैसे मिट्टी देते हो पानी देते हो सालनाई देते हो सेम Marble Pothos का भी वे से ही आपको मिट्टी पानी देना है Marble Queen Pothos का जो वेरिगिशन होता है वो थोड़ा ज़ादा होते है इसका जो लीप से उसमें white ज़ादा होते है और brain थोड़ा कम होते है और इसका जो लीप से थोड़ा बरे होते है गाइस आज के लिए इतना ही अगर वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दोना और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो प्रीज सुब्सक्राइब करना मत बुलेगा और साइड में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजीगा क्यूंकि मेरा नेक्स वीडियो जब भी आए आपके पास पहला नोटिफिकेशन आजाएगा तब से क्लिस्टे सेफ एंड बावाए